Hello friends, B Sc की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से मोस्ट वेलकम है। My name is ashish giri और आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे B.Sc second year Botany का फर्स्ट सेमेस्टर है Diversity of angiosperm systematic development and reproduction। और इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारी वीडियोस अपलोड कर चुका हूं। आप चैनल के अंदर जाएंगे, आपको एक अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगा या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा। जैसे ही आप उस लिंक पर प्रेस करेंगे आप डायरेक्टली उस प्लेलिस्ट तक पहुंच जाएंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम कवर करेंगे फैमिली नंबर 4 रोजेसी फैमिली के बारे में, जिसे हम रोज फैमिली के भी नाम से जानते हैं। इससे पहले हम कवर कर चुके हैं important family, family Poaceae, Apiaceae, Ranunculaceae. अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो चैनल के अंदर जाकर देख सकते हैं। आज के इस वीडियो के अंदर हम कवर करेंगे Family Rosaceae के अंदर इसका क्लासिफिकेशन, इसका डिस्ट्रीब्यूशन, Vagetative कैरेक्टर, जिसके अंदर हम देखेंगे इनके हैबिटेट के बारे में, रूट, लीव्स एंड स्टेम के कैरेक्टर्स के बारे में। फिर उसके बाद हम डिस्कस करेंगे इनके फ्लोरल कैरेक्टर्स के बारे में। फ्लोरल कैरेक्टर्स के अंदर हम स्टडी करेंगे इनफ्लोरेसेंस के बारे में, यानी इनमें इन फैमिलीज के अंदर जो मेंबर्स पाए जाते हैं उनके इनफ्लोरेसेंस किस तरह के हैं। उसके बाद हम देखेंगे कैलिक्स, कोरोला, गाइनोशियम, एंड्रोसियम के बारे में। एंड फाइनली पॉलिनेशन देखेंगे, पॉलिनेशन किसके थ्रू होता है इनके अंदर, floral character, floral diagram. And finally हमारा टॉपिक रहेगा Economic importance. दोस्तों अगर हम इन फैमिली के अंदर इकोनॉमिक वैल्यू की बात करें तो इनके अंदर मेडिसिनल प्लांट्स भी पाए जाते हैं एंड एडिबल फ्रूट्स, यानी कि खाने के लिए भी, फूड के लिए भी, फूड वैल्यू भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके अंदर आलमंड्स, नाशपाती या एप्पल भी आता है, आड़ू भी आता है, आलूचा या आलू बुखारा जिसे हम कहते हैं वो भी इसी के अंदर आता है। तो यहाँ पर मेडिसिनल भी आपको ऑर्नामेंटल पर्पज से आप देखें तो उसमें रोज़ा इंडिका रोज़ आते हैं, उसकी कई सारी वैरायटी आती है। तो इसी के अंदर आज हम इसको डिटेल में स्टडी करेंगे। एग्जाम पेपर में कई बार ये लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा गया है। तो दोस्तों अगर आपको नोट्स चाहिए तो इसके लिए आपको हमारा Telegram चैनल जो कि Bio Book Tag के नाम से बना हुआ है, आप सिंपली सबसे पहले आप एक टेलीग्राम एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे, फिर उसके बाद आप सर्च करेंगे Bio Book Tag. Bio Book Tag search करने के बाद जैसे ही आप सर्च करेंगे तो आपके सामने हमारा जो ग्रुप है टेलीग्राम का वो आपके सामने आ जाएगा। आप उस पर क्लिक करेंगे, फिर उसके बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे तो नीचे एक आपको दिखाई देगा ज्वाइन का ऑप्शन, आप उस पर क्लिक करके आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। इसके बाद आप जितने भी नोट्स या पीडीएफ मैं वहां पर अपलोड कर चुका हूं आप उसको रिसीव कर सकते हैं, या फिर मैं जो भी ये नोट्स या पीडीएफ जो भी मैं अपडेट्स वहां पर देता रहूंगा आप उसको रिसीव कर सकते हैं, आपको डायरेक्टली नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स हेडिंग डाल लीजिए Family Rosaceae. और Family Rosaceae के अंदर सबसे पहला पॉइंट आप नोट करेंगे सिस्टमेटिक पोजीशन, जिसे हम क्लासिफिकेशन भी बोलते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैंने जो सिस्टमेटिक पोजीशन दिया है वो बेंथम एंड हुकर के अकॉर्डिंग दिया है, जबकि अगर आप अपनी बुक्स या नोट्स के अंदर देखेंगे तो वहाँ पर हचिनसन के अकॉर्डिंग भी हो सकता है। तो बिल्कुल भी कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, दोनों ही क्लासिफिकेशन बेस्ट है। अकॉर्डिंग अब यहाँ पर आपकी चॉइस पर डिपेंड करता है कि आप बेंथम एंड हुकर के अकॉर्डिंग उसका क्लासिफिकेशन करते हैं या हचिनसन के अकॉर्डिंग।
तो यहाँ पर ये जो आपको क्लासिफिकेशन दिखाई दे रहा है ये मैंने किया है बेंथम एंड हुकर के अकॉर्डिंग, जिसमें इसे डिवीजन एंजियोस्पर्मी के अंदर रखा गया, class Dicotyledon, sub class Polypetalae, series Calyciflorae, order Rosales and family Rosaceae. लेकिन आपको ये पता होना चाहिए, देखिए यहाँ पर तो मैंने आपको सिंपली बता दिया कि डिवीजन एंजियोस्पर्मी के अंदर रखा गया है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि आखिर क्यों रखा गया है डिवीजन एंजियोस्पर्मी के अंदर, आखिर क्यों हमने इसे क्लास डाइकोटिलिडन्स के अंदर रखा। भाई मोनोकोटिलिडन्स के अंदर भी रख सकते थे, हमने क्यों सब क्लास पॉलीपेटली के अंदर रखा, हम इसे गैमोपेटली के अंदर भी रख सकते थे। यहाँ पर सीरीज कैलिसीफ्लोरी के अंदर हमने क्यों रखा, तो मतलब इसके हमें रीजंस पता होना चाहिए, तभी हम यहाँ पर इसको अच्छे से समझ सकते हैं इस फैमिली को। तो आइए समझते हैं। देखिए सबसे पहला है डिवीजन एंजियोस्पर्मी। अब डिवीजन एंजियोस्पर्मी के अंदर रखने का रीजन क्या है, क्योंकि इन फैमिलीज के अंदर पाए जाते हैं फ्लावर्स, ठीक है, और हम अच्छी तरह से जानते हैं डिवीजन एंजियोस्पर्मी के अंदर फेनेरोगेम्स प्लांट रखे गए हैं, यानी कि जितने भी फ्लावरिंग प्लांट हैं वो सब के सब डिवीजन एंजियोस्पर्मी के अंदर रखे गए हैं, जितने भी फेनेरोगेम्स और सीडेड प्लांट है जिसमें सीड बनते हों, करेक्ट। उसके बाद नंबर पॉइंट, ये जो आपने देखा अभी और भी और भी कैरेक्टर्स हो सकते हैं, लेकिन ये पेक्यूलियर फीचर्स हैं। पेक्यूलियर फीचर्स वो फीचर्स होते हैं जो स्पेसिफिक होते हैं किसी चीज़ के लिए, कि हाँ फेनेरोगेम्स प्लांट जो है वो डिवीजन एंजियोस्पर्मी के अंदर ही रखा गया, ये इसका पेक्यूलियर फीचर्स हो जाएगा। नंबर सेकंड पॉइंट है क्लास इसको डाइकोटिलिडन्स के अंदर रखा गया। अब हम डाइकोटिलिडन्स के पेक्यूलियर फीचर्स क्या है, हाँ, अगर अगर मैं आपसे पूछूं कि इसको डाइकोटिलिडन्स के अंदर इस फैमिली को क्यों रखा आपने, मोनोकोटिलिडन्स में भी रख सकते थे। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले तो हमने हमने देखा यहाँ पर इनकी लीफ के अंदर रेटिकुलेट वेनेशन हमने देखा, जबकि अगर आप देखें मोनोकोटिलिडन्स के अंदर तो वहां पर आपको रेटिकुलेट वेनेशन नहीं दिखाई देगा, वहां पर आपको पैरेलल वेनेशन आपको दिखाई देगा, ठीक है। वेनेशन क्या होता है, जैसे किसी लीफ के अंदर आप देखेंगे, या जैसे ये हमारे पास लीफ है, ठीक है, इस लीफ के अंदर ये जो आप देख रहे हैं बीच में एक मिडरिब होता है, फिर इससे वेन्स निकलती हैं, ठीक है, और ये वेन्स आगे जाकर के फर्दर ब्रांचिंग में डिवाइड हो जाती हैं। तो इस तरह का जो पूरा एक तरीके से जाल, एक नेट बना लेता है लीफ के अंदर, तो इस तरह के जो जाल, जो वेनेशन आपको दिखाई दे रहा है, इसको हम बोलते हैं रेटिकुलेट वेनेशन। पैरेलल वेनेशन के अंदर आपको अलग ही, जैसे कि आप वहां पर ये जो डायग्राम देख रहे हैं वहां पर आपको पैरेलल वेनेशन दिखाई देगा। तो रेटिकुलेट वेनेशन आपको दिखाई देगा कहां पर, डाइकोटिलिडन्स के लीफ में आपको दिखाई देगा। तो एक तो पहला पॉइंट हमने इससे पता कर लिया कि हाँ इसको हमें डाइकोटिलिडन्स के अंदर रखा गया। दूसरा रेटिकुलेट, यहाँ पर यहाँ पर ये जो डाइकोटिलिडन्स के अंदर जितने भी प्लांट रखे गए उनके जो फ्लावर्स हैं वो पेंटामेरस हैं, ठीक है, यानी कि पेंटामेरस हैं, और इनका जो एम्ब्रियो होता है उसमें दो कोटिलिडन्स प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए नाम रखा गया है डाइकोटिलिडन्स। अगर एक सिंगल कोटिलिडन अगर प्रेजेंट होता तो उसको हम मोनोकोटिलिडन्स बोलते हैं। तो ये है दूसरा पेक्यूलर फीचर्स जिसके बेस पर हम बता हमने यहाँ पर रखा इसको डाइकोटिलिडन्स के अंदर। नंबर थर्ड पॉइंट है सब क्लास, इसे हमने पॉलीपेटली के अंदर क्यों रखा, क्योंकि हमने क्या देखा इनके फ्लावर्स की जो पेटल्स हैं वो पूरी तरीके से फ्री हैं। तो अगर फ्री है, और यहाँ पर आप ये नहीं कह सकते कि सभी के फ्री हैं। देखिए दोस्तों हम जब जनरल कैरेक्टर्स पढ़ रहे हैं, अगर मैं यहाँ पर किसी पर्टिकुलर स्पीसीज की स्टडी करूं किसी इसी फैमिली के अंदर, जैसे मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा आपको कि इसमें एक सौ पंद्रह, वन हंड्रेड फिफ्टीन जेनेरा है, तो एंड यहाँ पर आप देखेंगे 3200 स्पीसीज है। अब अगर मैं इनमें से किसी एक पर्टिकुलर स्पीसीज की स्टडी करके उसके करेक्टर बताऊं तो वहाँ पर बिल्कुल हमें जो करेक्टर उसमें होंगे उस स्पीसीज के अंदर उसी को बताना पड़ेगा। लेकिन अगर आप 115 जेनेरा यानी कि 115 जेनेरा एंड 3200 स्पीसीज के रेस्पेक्ट में अगर आप बोल रहे हैं तो हमें वो फीचर्स निकालने पड़ेंगे जो सभी में कॉमन है, ठीक है, वही होगा जनरल कैरेक्टर्स के रूप में। तो दोस्तों यहाँ पर आपने देखा सब क्लास पॉलीपेटली है, तो हमने क्या देखा, इनमें जो पेटल्स होते हैं वो फ्री हैं, इसलिए हमने इसको पॉलीपेटली के अंदर रखा। और भी क्या, flower with calyx and corolla भी, फ्लावर में मतलब कैलिक्स भी है, कोरोला भी प्रेजेंट है और पेटल जो है फ्री है। सीरीज इसको हमने कैलिसीफ्लोरी में रखा क्योंकि हमने देखा कि इसमें जो थैलेमस है वो कप शेप्ड है, इन, इन्फीरियर ओवरी है, कैलिक्स गैमोसेपलस है, यानी जो सेपल्स हैं वो फ्यूज हैं। तो इस तरह से हमने इसको कैलिसीफ्लोरी के अंदर रखा। ऑर्डर रोजेल्स के अंदर रखा। रोजेल्स के अंदर दोस्तों नाइन फैमिली आती हैं। ऑर्डर रोजेल्स के अंदर नाइन फैमिलीज आती हैं और उन फैमिलीज में हमने एक बड़ा ही कॉमन फीचर्स क्या देखा कि अल्टरनेट और स्टिप्यूल लीव्स पाई जा रही हैं। अल्टरनेट का मतलब समझ रहे हैं, जैसे आपने देखा ये जो लीव्स है यहाँ पर है, फिर दूसरी यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है, तीसरी यहाँ पर, यानी कि एक के बाद एक, एक के बाद एक अल्टरनेट आपको दिखाई देंगी लीव्स। उसके बाद हमने देखा कि लीफ में जो है वो स्टिप्यूल प्रेजेंट है, तो हमने कहा स्टिपुलेट लीव्स। स्टिप्यूल मतलब समझ रहे हैं, जहां से जैसे ये जो आप देख रहे हैं ये वाले लीफ, इसके बेस पर इस जगह पर एक अलग से लीफ लाइक स्ट्रक्चर निकलती है अलग से, तो उसको कहा जाता है। आपने ये आप देखेंगे रोजा इंडिका के अंदर भी आप देख सकते हैं, गुलाब का अगर आपके घर में फूल हो तो वहाँ पर आप देख सकते हैं कि अलग अलग से एक लीफ लाइक स्ट्रक्चर जिसको हम स्टिप्यूल बोलते हैं वो प्रेजेंट होता है, इसलिए हम बोलेंगे स्टिपुलेट लीव्स। और यहाँ पर आप देखेंगे कि वन और मोर कार्पल, एक या एक से ज़्यादा कार्पल्स नज़र आ रहे हैं। ये हमने देखा कि ऑर्डर रोजेल्स के अंदर जो नाइन फैमिलीज हैं उनके एक कॉमन फीचर्स हैं, समझ में आया। तो ये है अभी देखो सिस्टमेटिक पोजीशन हमने कवर किया। अब हम देखते हैं डिस्ट्रीब्यूशन। Family Rosaceae का अगर आप डिस्ट्रीब्यूशन देखें, यानी कि कहाँ कहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटेड है पूरे वर्ल्ड में, कहाँ कहाँ पर ये पाई जाती हैं और इनकी कितनी जातियां हैं, कितनी इसकी स्पीसीज है, ये सब देखने हैं। तो Rosaceae is quite large family consisting about 115 genera, 3200 species, 115 genera, 3200 species present है पूरे वर्ल्ड में और वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है, यानी कि पूरे वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड है। The plant are widely distributed in temperate region. किस रीजन में? टेम्परेट रीजन में पाई जाती हैं and they are quite common in, यहाँ पर जनरली कॉमनली कहाँ पर पाए जाएंगे? नॉर्दर्न हिमालयाज में पाए जाते हैं। और अगर आप इंडिया में बात करें तो लगभग 257 स्पीसीज इंडिया में पाई जाती हैं, जो कि एक तरीके से कम न, कम नज़र आ रही हैं, क्योंकि आप देखेंगे 115 जेनेरा है और three hundred, sorry three thousand two hundred species है, जिनमें से सिर्फ और सिर्फ 257 स्पीसीज पाई जा रही हैं।
अब हम देखते हैं, ये तो हम, हमने क्या देखा डिस्ट्रीब्यूशन की, भाई कहाँ कहाँ तक ये जो स्पीसीज है या जेनेरा है वो डिस्ट्रीब्यूटेड है। अब हम देखेंगे Vagetative characters. Vagetative characters के अंदर हम क्या देखते हैं कि इनके अंदर जो प्लांट्स पाए जाते हैं उनका हैबिटेट कैसा है, रूट कैसा है, लीफ कैसा है एंड स्टेम कैसा है। तो देखिए इसमें Vagetative characters के अंदर फोर पॉइंट्स आते हैं, जबसे, जिसमें सबसे पहला पॉइंट हम देखते हैं हैबिटेट। द प्लांट्स में भी हर्ब्स, जो प्लांट होते हैं वो हर्ब्स भी हो सकते हैं। हर्ब्स का मतलब एकदम सॉफ्ट और ग्रीन उनका स्टेम होगा, ठीक है। हर्ब्स मतलब उनका जो स्टेम होगा आपको दिखाई देगा एकदम सॉफ्ट और ग्रीन। और श्रब्स भी दिखाई देंगे, जैसे कि आपने देखा। आप गुलाब के फूल को देखो, गुलाब के फूल का जो पेड़ होता है उसमें जो स्टेम देखेंगे आप वो एक तरीके से उसे हम श्रब्स बोलेंगे, झाड़ी की तरह। रोजा स्पीसीज में ऐसा ही देखने को। और समटाइम्स आपको ट्रीज भी दिखाई देंगे, Family Rosaceae के अंदर समटाइम्स आपको बड़े-बड़े ट्रीज भी दिखाई देंगे, ठीक है, लेकिन मेनली आपको दिखाई देंगे हर्ब्स एंड श्रब्स। उसके बाद नंबर सेकंड पॉइंट आता है रूट, यानी कि जड़ें। अब इनके अंदर, इनके अंदर जो प्लांट्स पाए जाते हैं उनके रूट्स कैसे हैं, तो टैप रूट दिखाई देंगे, एकदम सीधा टैप रूट्स, और एडवेंटिटियस रूट्स भी आपको दिखाई देंगे, और arising from the underground organs और कटिंग। प्यारे दोस्तों आपने देखा होगा ये जो फूल होता है यानी कि गुलाब का जो पेड़ होता है उसको कलम करके लगा दिया जाता है और बाद में वहीं से उसी वहीं से रूट अराइज हो जाती हैं। तो वही चीज़ बोली गई है कि रूट अराइज हो जाते हैं कटिंग से भी, ठीक है, जिसे कलम करके बोलना बोलते हैं। उसके बाद हम स्टेम को देख लेते हैं रूट के बाद। स्टेम यानी जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे ये जो आपको दिखाई दे रहा है बीचों बीच, ये स्टेम कहलाता है। सो स्टेम जो होता है वो हर्बेसियस होता है, यानी मैंने आपको स्टार्टिंग बोल दिया था कि सॉफ्ट होगा और ग्रीन होगा, एंड वुडी भी होता है यानी लकड़ी भी उसमें आपको दिखाई देगी। अंडरग्राउंड मॉडिफाइड होता है एंड इरेक्ट होता है, ऊपर की तरफ उठा हुआ इस तरह से, ठीक है। उसके बाद क्रीपिंग यानी रेंग कर भी, प्रोस्टेट यानी क्रीपिंग नीचे की तरफ धरती की तरफ ऐसे चलता रहेगा और आगे से हल्का सा उठा रहेगा इस तरह से। तो उसके बाद सिलिंड्रिकल होता है यानी कि सिलिंड्रिकली सिंपल होता है, और सॉलिड होता है, आपको मजबूत स्टेम दिखाई देगा जिसमें ब्रांचिंग भी आपको दिखाई देगी, और sometimes divide into nodes and internodes. और कई सारे में कुछ स्पीसीज ऐसी भी आपको दिखाई देंगी जिसमें स्टेम जो होता है वो नोड्स और इंटरनोड्स में डिवाइड होता है। जैसे आपने गन्ने का देखा होगा, गन्ना आपने देखा होगा, तो वो नोड्स और इंटरनोड्स में डिवाइड होता है, ठीक है। उसके बाद लीफ की बात करते हैं, और स्टेम को कवर करने के बाद नंबर फोर पॉइंट आता है लीफ। सिंपल लीफ एकदम सिंपल होगी, कंपाउंड होगी जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, अल्टरनेट होगी, एक के बाद एक, एक के बाद एक, के बाद एक आपको दिखाई देंगी दोनों तरफ। स्टिपुलेट होगी यानी कि उसके बेस पर आपको लीफ लाइक स्ट्रक्चर छोटे छोटे से, उसको हम बोलते हैं स्टिप्यूल, तो स्टिप्यूल भी प्रेजेंट होगा। पिटियोलेट होती है यानी कि जैसे आप ये जो लीफ दिखाई दे रही है, ये जो आपको डंडल हल्का सा दिखाई दे रहा है जो स्टेम से अटैच है, इसको हम बोलते हैं पिटियोल, ठीक है। तो अगर पिटियोल जिसमें प्रेजेंट है जिस लीफ में, उसको हम बोलेंगे पिटियोलेट, ठीक है। यूनिकोस्टेट रेटिकुलेट वेनेशन आपको दिखाई देगा।
यूनिकोस्टेट रेटिकुलेट वेनेशन होता क्या है? जैसे आपने ये देखा, ये बीच में एकदम मिडरिब, इस लीफ के अंदर बीच में एक मिडरिब जा रही है और इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे ब्रांचिंग, उसके बाद आपको फर्दर ब्रांचिंग दिखाई देगी, लेकिन ये ब्रांचिंग पूरे कोने तक नहीं पहुंच पाती है। तो इस तरह के जो आपको वेनेशन दिखाई देता है उसको हम बोलते हैं unicostate reticulate venation. So guys, इसको फटाफट आप नोट कीजिए। अब हम देखेंगे फ्लोरल कैरेक्टर्स के बारे में। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आप हेडिंग डालेंगे फ्लोरल कैरेक्टर। फ्लोरल कैरेक्टर के अंदर बेसिकली हम पॉइंट्स देखते हैं इन्फ्लोरेसेंस के बारे में, फ्लावर्स के बारे में, कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोसियम, गाइनोशियम। दोस्तों अगर आपको ये पता नहीं है कि इन्फ्लोरेसेंस क्या होता है, कितने टाइप्स का होता है, फ्लावर्स क्या होते हैं, कितने टाइप्स का होता है, सिमेट्री के बेस पर फ्लावर का क्लासिफिकेशन, किसी भी फ्लावर की सिमेट्री क्या होती है, कैलिक्स क्या होता है, कोरोला क्या है, या फिर एंड्रोसियम क्या है, गाइनोशियम क्या है, असेंशियल वोल्स क्या होता है या इसेंशियल वोल्स क्या होता है फ्लावर के अंदर, अगर आपको ये बेसिक टर्म्स नहीं पता है तो आपको ये अच्छे से समझ में नहीं आएंगे। तो इसलिए मैं आप कोशिश कीजिए जो पुरानी वीडियोज़ हैं जिस पर मैंने बताया हुआ कि इन्फ्लोरेसेंस क्या होता है, कितने टाइप्स का होता है, या फिर फ्लावर्स क्या होता है, फ्लावर्स से रिलेटेड कई सारे ऐसे टर्म्स हैं जो हम यहाँ पर फैमिलीज़ के अंदर यूज़ करते हैं, उसके बाद कैलिक्स से रिलेटेड, तो ये सब आप पहले कवर कर लीजिए, ठीक है। अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात, वेरी गुड। आइए देखते हैं इन्फ्लोरेसेंस के बारे में कि Family Rosaceae के अंदर जो इन्फ्लोरेसेंस पाया जाता है वो किस किस तरह का होता है, तो काफ़ी वेरिएशन आपको दिखाई देगा, ठीक है। अगर आप इनके फ्रूट्स को देखें या इन्फ्लोरेसेंस को देखें तो बहुत वेरिएशन आपको दिखाई देगा। सो आप नोट करेंगे point, it is most variable, काफ़ी वेरिएशन है। सॉलिटरी, रेसिम एंड एक्सिलरी और साइम टाइप का स्पाइक लाइक रेसिम आपको दिखाई देगा। तो मतलब अगर आप अपनी बुक्स उठाकर या नोट्स देखें तो वहाँ पर एक लंबी सी लिस्ट आपको दिखाई देगी। तो मोस्टली आप आगे एटसेट्रा करके इसको इतना याद कर लेंगे क्योंकि काफ़ी इन्फ्लोरेसेंस आपको दिखाई देंगे। नंबर सेकेंड पॉइंट है फ्लावर्स। दोस्तों इनके अंदर जो फ्लावर्स पाए जाते हैं वो पेडिसलेट होते हैं। पेडिसलेट मतलब पेडिसल प्रेजेंट है। ब्रैक्टिएट होते हैं यानी कि ब्रैक्ट भी प्रेजेंट है। बाइसेक्सुअल होते हैं। बाइसेक्सुअल मीन्स कि इसमें एक जो फ्लावर होता है उसमें मेल और फीमेल दोनों सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट हो एक ही फ्लावर में, तो उसको कहा जाता है बाइसेक्सुअल। यूनिसेक्सुअल भी आपको देखे, देखने को मिलेंगे, यानी कि सिंगली अगर एक किसी एक फ्लावर पर सिर्फ और सिर्फ या तो मेल सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट हो या फीमेल सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट हो, उसको कहा जाता है यूनिसेक्सुअल। यानी कि मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स अलग-अलग फ्लावर में प्रेजेंट हो तो उसको कहा जाता है यूनिसेक्सुअल। एक्टिनोमॉर्फिक, ये सिमेट्री के बेस पर किसी फ्लावर की कंडीशन बताई गई है कि अगर आप किसी फ्लावर को, अगर जैसे कोई, अ, गुड़हल का फूल है या फिर कोई यहाँ पर हम रोजेसी की बात करें तो यहाँ पर हम रोज़ को ले लें, ठीक है, गुलाब का जो फूल है उसको आप बीचों बीच का कहीं से भी काटने की कोशिश करेंगे, कहीं से भी आप उसको कट करने की कोशिश करेंगे, अगर वो दोनों इक्वल पार्ट में कट जाता है, दो बराबर भागों में कट जाता है, तो उसको बोलते हैं जाइगोमॉर्फिक। लेकिन अगर आप उसे किसी भी प्लेन से कट करने की कोशिश करें और वो कट जाए तो उसको कहा जाता है एक्टिनोमॉर्फिक। तो एक्टिनोमॉर्फिक में देयर इज नो लिमिटेशन, आप उसको कहीं से भी काटो, किसी एंगल से काटने की कोशिश करो, वो दो इक्वल पार्ट में कट जाएगा, तो उसको कहा जाता है एक्टिनोमॉर्फिक।
एक्टिनोमॉर्फिक का शाइन इस तरह से जो आप देख रहे हैं, इस तरीके से इसका शाइन दिया जाता है। उसके बाद आपने देखा यहाँ पर हाइपोगाइनस, पेरीगाइनस, एपीगाइनस, इसका क्या मतलब होता है? फ्लावर्स के अंदर दोस्तों जो गाइनोशियम होता है वहाँ पर उसके अंदर आपको पता है कि वॉल्स भी प्रेजेंट होते हैं। गाइनोशियम के नीचे अगर सपोज कोई एक गाइनोशियम है किसी फ्लावर के नीचे और जितने भी जो बाकी के बचे हुए फ्लोरल पार्ट्स हैं जैसे कि स्टेमेंस, सेपल्स, पेटल्स, ये सब गाइनोशियम के नीचे से निकल रहे हों तो उसको क्या कहेंगे हम? हाइपोगाइनस। यानी कि इसमें जो गाइनोशियम होगा वो ऊपर की तरफ से अराइज होगा, ठीक है। नीचे से आपको दिखाई देंगे सभी के सभी स्टेमेंस गाइनोशियम के नीचे से निकलेंगे, या फिर सेपल्स और पेटल्स वो दोनों के दोनों। पेरीगाइनस में क्या होता है कि गाइनोशियम के अराउंड, यानी कि गाइनोशियम के अराउंड से निकलेंगे स्टेमेंस, सेपल्स, पेटल्स। एपीगाइनस में क्या होता है कि गाइनोशियम के ऊपर से निकलेंगे सेपल्स, पेटल्स या एंड्रोसियम, करेक्ट। तो इसके रेस्पेक्ट में ये फ्लावर्स को टर्म्स दिया गया है हाइपोगाइनस, पेरीगाइनस या एपीगाइनस। कैलिक्स, कैलिक्स कैसा होता है इसमें? Consist of usually five sepals. Mostly आपको दिखाई देंगे कंसिस्ट ऑफ यूजुअली फाइव सेपल्स आपको दिखाई देंगे, और समटाइम्स आपको फोर सेपल्स भी दिखाई दे सकते हैं। और गैमोसेपल्स होते हैं यानी कि आपस में फ्यूज हैं। और यहाँ पर अगर हम इनके एस्टिवेशन की बात करें तो इसमें आपको इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन दिखाई देगा, वॉल्वेट एस्टिवेशन दिखाई देगा, ठीक है। एंड ब्रैक्टियोल, कुछ में क्या होता है कि जो ब्रैक्टियोल होते हैं वो एपिकैलिक्स फॉर्म करते हैं, एपिकैलिक्स में ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं। तो इस कंडीशन को जैसे कि आपने गुड़हल की फूल में देखा होगा, जो गुड़हल का मालवेसी के अंदर जो गुड़हल का फूल होता है उसमें आपने देखा होगा लीफ के नीचे एक छोटे छोटे से अलग से लीफ लाइक स्ट्रक्चर होती है, एक एडिशनल स्ट्रक्चर, उसको कहा जाता है एपिकैलिक्स। सेम यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही ब्रैक्टियोल जो होता है वो एपिकैलिक्स बना लेता है। एस्टिवेशन क्या होता है, कितने टाइप का होता है, ये भी मैं डिस्कस कर चुका हूँ, ठीक है। एस्टिवेशन का टॉपिक अगर आपका क्लियर नहीं है तो आपको काफ़ी चीज़ें समझ में नहीं आएगी, तो सबसे पहले आप उसको कवर जरूर करें। अब आता है नंबर फोर पॉइंट जो कि है कोरोला। कोरोला में भी सेम वही पैटर्न होगा, कंसिस्ट ऑफ यूजुअली फाइव पेटल्स आपको दिखाई देंगे। यहाँ पर आपको फाइव सेपल्स दिखाई दे रहे थे, कोरोला में आपको दिखाई देंगे फाइव पेटल्स और रेयरली फोर, बहुत कम दिखाई देंगे फोर। रेयरली फोर का मतलब समझ रहे, जैसे कि हमने देखा कि इसके अंदर इतनी सारी स्पीसीज या जेनेरा प्रेजेंट है, तो मोस्टली आपको उसमें फाइव पेटल्स दिखाई देंगे, बट आपको रेयरली फोर पेटल्स दिखाई देंगे, यानी बहुत कम। और पॉलीपेटलस होते हैं, दैट मीन्स पेटल्स जो होते हैं आपस में फ्री हैं, जिसका, जिसका मैं ऑलरेडी बता ही चुका हूं आपको। एंड शो इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन, यहाँ पर जो एस्टिवेशन आपको देखने को मिलेगा वो इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन है। The petals are variously coloured, आपको पेटल्स डिफरेंट डिफरेंट कलर में दिखाई देंगे। द पेटल्स में भी न्यूमेरस, और कई असंख्य, न्यूमेरस का मतलब होता है यानी कि असंख्य, जिनकी संख्या बहुत सारी हो। So the petals may be numerous and free in rosa, जैसे कि आप रोज़ा की स्पीसीज में देखेंगे तो वहाँ पर आपको फ्री पेटल्स दिखाई पड़ेंगे। स्टेमिन्स, समटाइम्स इसमें क्या होता है, जो स्टेमेंस होते हैं वो ट्रांसफॉर्म इनटू पेटल्स, वो पेटल्स में ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं, ऐसा भी होता है इनके अंदर, ठीक है। तो इन्फ्लोरेसेंस, फ्लावर, कैलिक्स, कोरोला, उसके बाद आता है पॉइंट एंड्रोशियम। एंड्रोशियम हमें पता है मेल यूनिट होता है और मेल यूनिट के अंदर कंसिस्ट ऑफ मेनी स्टेमेंस। यहाँ पर आपको फ्लावर्स के अंदर कई सारे असंख्य स्टेमेंस दिखाई देंगे, इसलिए हम यहाँ पर उसके लिए यूज़ करते हैं इनफाइनाइट। तो consist of many stamens, sometimes आपको फाइव टू टेन स्टेमेंस दिखाई दे सकते हैं किसी फ्लावर के अंदर। द एंथर्स आर स्मॉल, इसमें आपने देखा है एक फिलामेंट होता है और फिलामेंट के ऊपर एंथर होता है। अब ये जो एंथर होता है वो स्मॉल होता है, बाइसेलिड होता है और डोर्सी फिक्स्ड होता है। हमने देखा एंथर और फिलामेंट का जो फिक्सेशन है उसके बेस पर इसको फोर टाइप्स में डिवाइड किया गया है, जिसमें डोर्सी फिक्स्ड का मतलब, बेसी फिक्स्ड का मतलब तो ये हो गया कि जो एंथर है वो फिलामेंट के एकदम बेस पर, जो फिलामेंट आया है वो एंथर के एकदम बेस पर है तो उसको कहा जाता है बेसी फिक्स्ड। डोर्सल साइड में है तो उसे बोला जाता है डोर्सी फिक्स्ड। तो यहाँ पर आपको कंडीशन डोर्सी फिक्स्ड दिखाई पड़ती है। और एंथर के बारे में भी मैं डिस्कस कर चुका हूँ एंड्रोसियम के टॉपिक के अंदर। उसके बाद आता है gynoecium, consist of many carpels. Gynoecium में आपको कई सारे कार्पल्स दिखाई देंगे, जिसके लिए हमने यहाँ पर देखिए देख सकते हैं Floral formula के अंदर इनफाइनाइट सिंबल यूज होगा। तो consist of many carpels, mostly apocarpous, यानी ये एपोकार्पस वहां पर यूज किया जाता है जहां पर कार्पल्स फ्री हो, फ्री कार्पल्स हैं तो एपोकार्पस। एंड सुपीरियर, और यहाँ पर जो ओवरी है वो सुपीरियर दिखाई पड़ेगी, but sometimes it may be syncarpous, यानी कि समटाइम्स आपको ऐसा भी कंडीशन आती है कि हमें फ्यूज दिखाई देते हैं कार्पल्स और ओवरी इंफीरियर भी दिखाई पड़ती है। उसके बाद हम फ्रूट्स की बात करते हैं, तो हमने देखा एंड्रोसियम जो कि मेल यूनिट होती है फ्लावर की, गाइनोशियम जो कि फीमेल यूनिट होती है। अब हम बात करते हैं फ्रूट की। Fruit are also variable. हमने इसमें दो चीज़ें देखी, एक इन्फ्लोरेसेंस और एक फ्रूट। ये इसमें काफ़ी वेरिएशन देखने को मिलेगा। फ्रूट के अंदर देखेंगे ऑल्सो वेरिएबल, यहाँ पर बेरी, पोम, ड्रूप और भी कई सारे लिस्ट हैं, आप एटसेट्रा कर सकते हैं, ये मोस्टली ये तीन याद कर सकते हैं। Floral formula के अंदर आप क्या करेंगे, Floral formula सिंपली हमें पता है ब्रैक्ट प्रेजेंट है, यहाँ पर आप देखेंगे हमने कहा था ब्रैक्टिएट होता है तो ब्रैक्ट लगा देंगे। एक्टिनोमॉर्फिक है क्योंकि हमने देखा जाइगोमॉर्फिक बहुत ही रेयरली, देखिए दोस्तों जाइगोमॉर्फिक पाया जाता है ऐसा नहीं है, लेकिन हम, हम जब हम किसी यहाँ पर पर्टिकुलर फैमिली की स्टडी कर रहे हैं, उसके अंदर किसी पर्टिकुलर स्पीसीज की नहीं पूरे फैमिली की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर बातें उस फैमिली के अंदर जितने भी स्पीसीज और जेनेरा हैं उसके रेस्पेक्ट में बोली गई बातें होती हैं। तो इस, इस कंडीशन में यहाँ पर जाइगोमॉर्फिक बिल्कुल रेयर है, इसलिए हमने यहाँ पर नहीं लगाया है, वरना जाइगोमॉर्फिक भी हम लगा सकते थे, लेकिन बहुत रेयर पाया जाता है। तो यहाँ पर ब्रैक्टिएट होता है, एक्टिनोमॉर्फिक है, यानी किसी भी प्लेन से आप कट करने की कोशिश करें फ्लावर को वो कट जाएगा। बाइसेक्सुअल होता है, फ्लावर मोस्टली आपको बाइसेक्सुअल, अब मैंने यहाँ पर देखो यूनिसेक्सुअल भी लिखा है, लेकिन मोस्टली आपको जो दिखाई देंगे वो बाइसेक्सुअल दिखाई देंगे। कैलिक्स आपको फाइव दिखाई देंगे और कभी-कभी इनफाइनाइट भी आपको दिखाई देते हैं। कोरोला आपको यहाँ पर फोर दिखाई देंगे, समटाइम्स इनफाइनाइट। एंड्रोसियम में भी आपको इनफाइनाइट लगाना पड़ेगा, ठीक है, या फिर समटाइम्स आप वन टू टेन लिख सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है एंड्रोसियम के टॉपिक में फाइव टू टेन, करेक्ट। उसके बाद गाइनोशियम में आपको दिखाई देंगे बहुत सारे, अब कई सारे कार्पेल्स हैं तो आपको यहाँ पर इनफाइनाइट का सिंबल यूज़ करना पड़ेगा और समटाइम्स वन, वन टू फाइव लिख सकते हैं। और यहाँ पर सुपीरियर, ओवरी सुपीरियर होती है तो वन टू फाइव। मोस्टली केसेस में क्या होता है कि जो ओवरी है वो सुपीरियर होती है, इसलिए यहाँ पर लगाया गया है। तो वन टू फाइव कार्पेल्स भी कई बार प्रेजेंट होता है, करेक्ट। तो यह है Floral formula और फ्लोरल डायग्राम वगैरह आप किसी का भी एग्जाम्पल दे सकते हैं। रोजा इंडिका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है, आप उसका डायग्राम, जैसे कि आप यहाँ पर ये जो डायग्राम देख रहे हैं, इसका एग्जाम्पल आप दे करके पूरी फैम-, फैमिली को कंप्लीट कर सकते हैं फ्लोरल कैरेक्टर को। उसके बाद बचता है आपका Economic importance. सबसे पहले आप इसको फटाफट नोट कीजिए। दोस्तों Family Rosaceae के Economic importance में आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि ये अलग से दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में भी पूछा जा सकता है। और कई बार यहाँ पर स्टूडेंट मिस्टेक क्या करते हैं, वो यहाँ पर जैसे एप्पल इसके अंदर Economic importance के अंदर आएगा फूड वैल्यू के रूप में, या ऑर्नामेंटल ऑर्नामेंटल प्लांट के अंदर यहाँ पर गुलाब का फूल आ जाता है। तो इसमें कई सारे स्टूडेंट मिस्टेक ये करते हैं, वो डायरेक्टली सिर्फ और सिर्फ यही लिख कर आते हैं, वो रोज़ या फिर एप्पल। आपको वहाँ पर उसका साइंटिफिक नेम भी मेंशन करना पड़ेगा कि एप्पल का साइंटिफिक नेम क्या है। अगर दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में अलग से पूछा जाए तो भी आपको साइंटिफिक नेम मेंशन करना पड़ेगा। तो Economic importance का आपको ध्यान रखना है, क्योंकि रोजेसी का Economic importance कई बार रिपीट हुआ है एग्जाम पेपर में। The family Rosaceae is a great economic importance, जिसमें नंबर फर्स्ट रोजा इंडिका, जो कि ऑर्नामेंटल पर्पस का एक प्लांट होता है। रोजा इंडिका के अंदर आपने देखा गुलाब का जो फूल होता है उसकी डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी होती है, अलग-अलग कलर के आपको फ्लावर दिखाई देंगे। एकदम सजावटी पौधे के रूप में इसका यूज़ किया जाता है, गार्डन्स वगैरह में लगाए जाते हैं, घरों वगैरह में लगाए जाते हैं, गमलों में लगाए जाते हैं। तो ये ऑर्नामेंटल प्लांट की तरह यूज़ होता है और साथ में मेडिसिनल प्लांट की तरह भी यूज़ होता है। इसके जो फ्लावर्स के को इससे एक रस निकाला जाता है जो कि मेडिसिनल, मेडिसिनल पर्पज से यूज़ होता है। उसके बाद नंबर सेकेंड पॉइंट आता है स्पायरिया स्पीसीज। स्पायरिया की जो स्पीसीज होती है दोस्तों वो ऑर्नामेंटल प्लांट के रूप में यानी सजावटी पौधे के रूप में यूज़ की जाती है। उसके बाद आता है पायरस मेलस यानी फ्रूट एप्पल। तो एप्पल का साइंटिफिक नेम आपको लिखना होगा पायरस मेलस, इसको जो है एडिबल फ्रूट है, खाया जाता है इसको। पायरस कम्युनिस यानी कि नाशपाती, ये भी एडिबल फ्रूट होता है। उसके बाद आप देखें फेरिजेरिया वेसिका जो कि स्ट्रॉबेरी, ये भी एडिबल होता है। उसके बाद नंबर सिक्स रनस एमाइडेलस। रनस एमाइडेलस यानी कि बादाम, बादाम कभी खाया जाता है, सबको पता है, ड्राई फ्रूट होता है। उसके बाद रनस पर्सिका, इस ये जो है आड़ू, आप, आपने आड़ू खाया होगा। तो ये सब जो है आपको ये सेवन लगभग पाँच या सात, ज़्यादा नहीं, अगर आपको एक शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जाए तो आप चार साइंटिफिक नेम याद करेंगे और लॉन्ग में आप पाँच तक लिख सकते हैं मैक्सिमम। आप इसमें से आप जो भी पाँच याद कर सकते हैं उसको अच्छे से याद कर लीजिए और यहाँ पर इसका Economic importance कंप्लीट हो जाएगा। उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको इसी तरह की और भी वीडियोज़ की रिक्वायर्ड है। अगर आपको अलग से कोई टॉपिक सजेस्ट करना है जिसके ऊपर आप चाहते हैं कि इस पर भी वीडियो बनाया जाए तो आप उस कमेंट में मेंशन कर सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।